नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Magnet Brains पर। मैं पंकज तिवारी। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Multiple Choice Question, जो आपके एमसीक्यूज आते हैं ना पेपर में सबसे पहले, तो आज हम वैसे ही एमसीक्यूज यहाँ पर तैयार करेंगे जिससे कि परीक्षा में हमें कोई भी प्रॉब्लम ना जाए। आप लोग रेडी हो तो जल्दी से जल्दी वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों तक शेयर जरूर करिए। जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेगा। भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म Magnet Brains है जो आपको 100% फ्री एजुकेशन देता है। 100% फ्री एजुकेशन के साथ साथ Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है दो प्लेटफॉर्म, एक तो Magnet Brains इंग्लिश मीडियम और Magnet Brains Hindi medium. Hindi medium पर class 6 से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक के और Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, इन सभी बोर्डों का पाठ्यक्रम बिल्कुल और बिल्कुल फ्री दिया जाता है, वो भी क्वालिटी कंटेंट के साथ। और इंग्लिश मीडियम पर केजी से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक की सारी की सारी के क्लास का आपको कंप्लीट सिलेबस दिया जाता है, वो भी क्वालिटी कंटेंट के साथ, बिल्कुल और बिल्कुल फ्री। तो फिर कि, देर किस बात की, जल्दी से जल्दी चैनल को करो सब्सक्राइब और वीडियो को करो लाइक। एक बात और ध्यान रखना कि Magnet Brains कक्षा छठवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक के हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के नोट्स भी प्रोवाइड कराता है। वो नोट्स कैसे मिलेंगे आपको, लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे जाएंगे तो E-Notes और ई बुक्स की संपूर्ण जानकारी आपको मिल जाएगी। ध्यान रखोगे तो नोट्स की जानकारी जरूर लीजिएगा। आज की क्लास हमारी रहेगी कक्षा छठवीं संस्कृत वर्णमालां पठामः, प्रथमः पाठः Multiple Choice Questions। ठीक है, Multiple Choice Question में हम लोग चलेंगे, अर्थात जो एक प्रश्न रहेगा उसके चार विकल्प रहेंगे। चार विकल्पों को आपको इसमें से करना है कि कौन सा विकल्प सही है। आप लोग भी टिक लगाएंगे, ठीक है, आप लोग बताओगे कि कौन सा टिक इसमें से सही है और मैं आपको क्वेश्चन का आपको यहाँ अर्थ बताऊंगा, बताऊंगा कि ये क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। ठीक है, रेडी होना, कमेंट के माध्यम से जरूर देना है। पहला प्रश्न आपके देखो स्क्रीन पर लिखा हुआ है। सबसे पहले संधि अक्षरम किम, संधि अक्षरम किम, संधि अक्षर क्या है बताइए जल्दी से। संधि अक्षर का मतलब दो वर्णों से मिलकर, जैसे आपने देखा ना संधि अक्षर में जैसे आ प्लस ई, ठीक है ना, बनकर मिलकर के एक बनता है, बड़ा आ प्लस उ ये मिलकर के बनता है, ठीक है, छोटा आ प्लस ए मिलकर के बनता है। ये आपके संधि अक्षर है, आपकी बुक में दिए हुए हैं, ठीक है। तो इनमें से बताओ ये संधि अक्षर है क्या, ये है क्या, ये वाला है क्या, ये वाला है क्या, बताओ जल्दी से कौन सा है संधि अक्षर, आंसर देना है आपको, ठीक है ना। तो आ प्लस ई मिलकर के बनता है आपका ए, ठीक है, और बड़ा आ और ई मिलकर के भी बनता है आपका ए, ठीक, छोटा आ और ए आई मिलकर के बड़ी ई, सॉरी बड़ी ई मिलकर के भी बनता है ए, और बड़ा आ और बड़ी ई मिलकर के भी बनता है ए। मतलब यहाँ सब जगह एक एक वर्ण आ रहा है, कौन सा? ए। तो ये ए आ रहा है, तो यहाँ पर ए लिखा हुआ है क्या, तो वही आपका यहाँ क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऐसे आपको यहाँ पर सॉल्व करना है इनको। ठीक, तो अच्छे से आप करोगे तो आपसे ये सारे बन जाएंगे। दूसरा प्रश्न आपका दिया हुआ है स्क्रीन पर कि स्वराणाम उच्चारणम केन भवति, स्वरों का उच्चारण किससे होता है? जल्दी से बताओ, स्वराणाम उच्चारणम केन भवति, स्वरों का उच्चारण किससे होता है या किसके द्वारा होता है? तो आप लोग बताओगे इसमें किसके द्वारा होता है, समान रूप से या संध संध रूप से या स्वतंत्र रूप से या कोपी ना, इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताओ, स्वरों का उच्चारण किसके द्वारा होता है? तो आपको मैं बता दूं कि स्वतंत्र होते हैं स्वर। स्वर कैसे होते हैं? स्वतंत्र होते हैं, और वह स्वतंत्र रूप से प्रयोग भी करते हैं, इसीलिए स्वरों का उच्चारण कैसा होगा? व्यंजन होते हैं जो दूसरों की सहायता से बोले जाते हैं, लेकिन यहाँ स्वर पूछ रहा है, स्वराणाम उच्चारणम केन भवति, स्वराणाम उच्चारणम केन भवति, तो स्वतंत्र रूपेण। कैसे होता है? स्वतंत्र रूपेण। तो आपके द्वारा यहाँ क्या मिलेगा आंसर? स्वतंत्र रूपेण। ठीक है, किस किस ने आंसर लगाया है जरा मुझे बताना, आप लोग कमेंट में जरूर देते जाइए। ठीक है, चलिए आगे देखेंगे। प्रश्न क्रमांक हमारा रहेगा दूसरे के बाद तीसरे नंबर का। तीसरे नंबर पर दिया हुआ है स्वराह कतिविधाः सन्ति, स्वर कितने प्रकार के होते हैं? स्वर कितने प्रकार के होते हैं बताएगा क्या कोई? कोई बताएगा? जल्दी से आप लोग आंसर देना। स्वर दो जो हमारे हैं, टोटल स्वर तो हमारे कितने हैं? तेरह स्वर हैं, है ना, तेरह स्वर, लेकिन इनको दो भागों में डिवाइड किया है, एक तो ह्रस्व स्वर और दूसरा दीर्घ स्वर। ठीक है, तो कितने स्वर होते हैं हमारे, जल्दी से बताओ। द्विविधा या एक, एक विधा या त्रिविधा या चतुर्विधा, जल्दी से बताओ। तो द्विविधा, ह्रस्व और दीर्घ। ह्रस्वों की संख्या पांच होती है और दीर्घों की संख्या आठ होती है। इसमें आते हैं छोटा आ और छोटी ई, छोटा उ, छोटी ऋषि और ऋ, और इसमें आते हैं हमारे बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा उ, ऋषि और ए, आई, ओ और औ, ये हमारे दीर्घ स्वर होते हैं। ठीक है, इसीलिए स्वर कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के। आप देख जल्दी से अपनी बुक को देखेंगे तो उसमें अगर बुक को देखना है तो ठीक है, नहीं तो आप फर्स्ट पार्ट देखेंगे फर्स्ट चैप्टर का, तो आपको ये क्वेश्चन मिल जाएंगे। ठीक है, फर्स्ट पार्ट देखेंगे इसका अनुवाद भाग एक और प्रथम पाठ। ठीक है, इसके बाद हम लोग चलेंगे प्रश्न क्रमांक चार पर। प्रश्न क्रमांक हमारा चार है, क्वेश्चन नंबर चार में लिखा है आ और ई दोनों मिलकर के वर्ण अस्ति, वो वर्ण है। कौन सा वर्ण है? आ और ई मिलकर के क्या बनता है? तो ये संध स्वर आप देखोगे तो आपको बन जाएगा। अभी मैंने जस्ट इसके पहले फर्स्ट नंबर का बताया है एक क्वेश्चन, तो आप उससे समझ जाओगे। आ और ई अगर आमने सामने हो तो ए बनता है। तो यहाँ पर आंसर में कहीं पर दिख रहा है क्या आपको? आंसर अगर लग रहा हो तो जल्दी से आप टिक जरूर कर दिया करो। आप जल्दी से क्लिक करोगे, इसमें वन टू थ्री फोर के रूप में भी आप दे सकते हो कि सर वन नंबर का है या टू नंबर का है या थ्री नंबर का है, या ए बी सी डी के रूप में भी दे सकते हो, ठीक। और अगर ऐसे बन जाए तो ऐसे भी आप दे सकते हो। चलिए आगे देखेंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर हमारा पाँच होगा। पाँच नंबर का क्वेश्चन जो है इसमें लिखा हुआ है का प्लस आ, का प्लस आ संयोगेन वर्णः अस्ति। का और आ मिलकर के कौन सा वर्ण बनता है? का प्लस आ दोनों मिलेंगे तो क्या बन जाएगा? का, कु, क्री और का। तो जल्दी से बताइए कौन सा वर्ण बन जाएगा यहाँ? यहाँ आपका का बन जाएगा, ठीक है, का बन जाएगा। फिर इसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे। इसमें ध्यान रखना आपके ये वर्ण संयोजन वाले उसमें आ जाएगा। यहां पर दिया हुआ है आपका क्या? घा वर्ण भवती, घा वर्ण भवती। तो घा वर्ण देखिए, घा घड़ी वाला है ये। अब दोनों वर्णों को मिलाओगे तो कैसे बनेगा? इसको मिला करके बनाना है कि इसको मिला करके बनाना है, या इसको बना मिला करके, या इसको मिला करके। आप देखिए आंसर आप लोग आपकी सारे के सारे पार्ट वन पार्ट टू अगर प्रथम पार्ट देखोगे ना तो ये सारे आंसर आपको मिल जाएंगे, ठीक है। ध्यान रखोगे ये आपका आंसर इसका फर्स्ट नंबर का हो जाएगा। आप लोगों ने क्या दिया है आंसर? अभी तक यदि वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक भी कर देना है और अपने सारे दोस्तों तक आपको शेयर कर देना है, ठीक है। फिर इसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे, प्रश्न क्रमांक सात पर चलेंगे। प्रश्न क्रमांक सात नंबर का है हमारा व्यंजनानाम कति भेदाः सन्ति। व्यंजनों के कितने भेद होते हैं? कितने भेद होते हैं व्यंजनों के? कितने प्रकार से उनको बांटा गया है, डिवाइडेशन किया गया है? तो व्यंजनों के ध्यान रखना कि पहला भेद तो व्यंजन का है आपका कौन सा? वर्गीय व्यंजन। कौन से? वर्गीय व्यंजन। वर्गीय व्यंजन लिखा है ना, वर्गीय व्यंजन, ये पहला पार्ट है जिसमें 25 वर्ण होते हैं, ठीक है, जिसमें कितने वर्ण होते हैं? 25। दूसरे नंबर वाला आपने देखा होगा जिसमें लिखा रहता है अंतस्थ व्यंजन। अंतस्थ व्यंजन आप देखिए अनुवाद भाग एक और अनुवाद भाग दो, और फिर इसके बाद तीसरे नंबर का है जो वो है आपका कौन सा, अंतस्थ व्यंजन के बाद ऊष्म व्यंजन, कौन सा, ऊष्म व्यंजन। फिर इसके बाद चौथे नंबर का है आपका संयुक्त व्यंजन। ठीक है, तो एक बात ध्यान रख लेना, ठीक है, इनकी संख्या चार होती है और इनकी संख्या चार होती है और इनकी संख्या भी चार होती है। ठीक है, ध्यान रखोगे तो आपके व्यंजनों के कितने भेद हैं, चार भेद हैं, आपको ध्यान रखना है। ऐसे होते हैं ये आपको देखिए, अगर ये वाले आपको भूल गए हो, अगर दिमाग में ना आ रहा हो तो अनुवाद भाग एक दो को जरूर देखना, तो सारे आपको क्वेश्चन मिल जाएंगे। प्रश्न क्रमांक सात के बाद हम लोग आठ पर चलते हैं। आठ नंबर में लिखा ऊष्म वर्णाः, ऊष्म वर्णाः, यहाँ पर डैश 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 लगा दिया। ऊष्म वर्ण कौन कौन से हैं बताइए, ये वाले हैं, ये वाले हैं, ये वाले हैं, ये वाले हैं, कौन से हैं तो जल्दी से बताओ। ये हमारे देखो श श स ह, ठीक, ये हमारे हैं, ये अंतस्थ व्यंजन है, ये स्वर है, ये संयुक्त व्यंजन है। ठीक, तो ध्यान रखना, या रा ला वा आ आ ई ई छ त्र ज्ञ श्र। ठीक, तो ये हमारे ऊष्म व्यंजन कौन होते हैं, जिन वर्णों का उच्चारण करते समय हमें हमें प्राणवायु अत्यधिक मात्रा में लगानी पड़ जाए उसे हम ऊष्म व्यंजन कहते हैं। शा श और सा हा। ठीक है, ध्यान रखोगे। तो प्रश्न क्रमांक आठ के बाद हम लोग चलेंगे प्रश्न क्रमांक नौ पर। नौ नंबर का प्रश्न है अनुस्वार वर्ण। अनुस्वार वर्ण कौन सा होता है? तो अनुस्वार वर्ण में आप देखो, इसको जो वर्ण के ऊपर बिंदी लगी हो तो उसे हम अनुस्वार कहते हैं, और जब वर्ण के पीछे दो विसर्ग लगे हों तो उसको विसर्ग कहते हैं। तो ऐसा कोई यहाँ पर वर्ण दिख रहा है जिसके ऊपर बिंदी लगी हो, वही आपका क्या हो जाएगा, अनुस्वार हो जाएगा। तो आंसर दो, जल्दी से आंसर दो। ठीक है, तो आप जब आंसर दोगे तो आपको मिलेगा अंग, ये आपका अनुस्वार है। ठीक है, प्रश्न क्रमांक नौ के बाद हम लोग बढ़ेंगे दस नंबर के प्रश्न पर। इसमें लिखा विसर्ग। विसर्ग कौन सा वर्ण है? विसर्ग का कौन वर्ण है? शा, शा, शा और अहा। जल्दी से बताओ कौन सा है विसर्ग का। अभी अभी मैंने बताया इसके पहले वाले प्रश्न में, तो आप बताओगे जिसके पीछे दो वर्ण लगे होते हैं वह विसर्ग होता है। ठीक है, चलिए आगे देखें। प्रश्न क्रमांक दस के बाद हम लोग चलेंगे ग्यारह नंबर पर। इसमें लिखा है छोटा ता बड़ा ता, खाली स्थान बड़ी ती छोटा तू बड़ा तू ते तई तो तौ, रिक्त स्थान पूरयत, रिक्त स्थान की पूर्ति करो। रिक्त स्थान को पूर्ति करोगे तो आपने देखा होगा ये मात्राएं लगाने वाला है, जो आपको मैंने टॉपिक पढ़ाया है ना मात्राएं लगाने वाला। तो देखो के ते ती ता कौन सा हो जाएगा, तो इसमें सबसे देखो छोटा ता बड़ा ता छोटी ती, कौन सा आएगा? छोटी ती, फिर बड़ी ती, छोटा तू बड़ा तू, ते तई तो तऊ, बनेगा कि नहीं बनेगा? तो यहाँ पर आपकी छोटी ती हो जाएगी, हो जाएगी ना छोटी ती, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या कर लोगे, छोटी ती को लगा दोगे, लगा दोगे ना। फिर इसके बाद प्रश्न क्रमांक 11 के बाद हम लोग 12 नंबर पर चलेंगे। 12 नंबर का जो प्रश्न रहेगा उसमें लिखा है वा और बड़ा आ का, फिर या, फिर यहाँ आ मा, वर्ण संयोग कृते। वर्ण का क्या करो, यहाँ संयोग करो, वर्णों को मिलाओ। वर्णों को कैसे मिलाएंगे, यहाँ पर वर्ण संयोजन करना है, मतलब हमें क्या करना है, एक एक वर्ण को मिलाना है, उससे बनने वाला हमारा पद कौन सा है, उससे बनने वाला हमारा शब्द कौन सा है। जैसे मान के चलिए आपका नाम है क्या, आपका नाम है जैसे भार्गव, आपका नाम है जैसे अच्छा सरल, जैसे आपका नाम है राम, तो यहाँ पर आपने रा लिख दिया और रा में बड़ा आ की मात्रा लगती है तो आ हो गया, और माँ, माँ को माँ में से आ को निकाल लिया और देखो इसको मिला करके आपने ऐसे लिख दिया, माँ को मिलाया, इसको मिलाया, राम लिख दिया, ठीक है। तो ये आपका राम बन गया ना, ठीक। और यदि विसर्ग लगा हुआ है तो इसमें प्लस लगा करके विसर्ग लगा दो तो यहाँ विसर्ग लग जाएगा, राम बन जाएगा। ऐसे ही आपको यहाँ पर लिखना है, जैसे ये लिखा हुआ है वाह, तो यहाँ पर वाह लगा दिया, ठीक। यहाँ पर बड़ा आ की मात्रा तो ये लगा दिया, आधा का तो आधा का लिख दिया, या भी आपका आधा है तो इसमें हलंत लगा दिया, लेकिन पीछे आ है तो इसको पूरा कर दिया, और माँ, तो ये बन जाएगा आपका वाक्यम। क्या बन जाएगा? वाक्यम। तो आपका यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? फर्स्ट नंबर का वाक्यम बन जाएगा। चलिए आगे देखें, बारह नंबर के बाद हम लोग तेरह नंबर के प्रश्न पर चलेंगे। तेरह नंबर का प्रश्न जो है अजह वर्णः वियोगः, इसका भी आपको वर्णों का वियोग करना है। जैसे ये लिखा ना आ, तो आ ज्यों का त्यों लिख दोगे, फिर जा लिखोगे, जा में से आ को निकालोगे और आ में से विसर्ग को निकालोगे, तो ये लिख दिया और टोटल इसको मिला करके आपने लिखा तो ये आपका बन जाएगा क्या? अजह। क्या बनेगा? अजह। तो यहाँ पर ऐसा कोई लग रहा है आपको, देखो आ जा आ विसर्ग, मतलब ये फर्स्ट वाला ही आपका बिल्कुल सही जा रहा है, ये वाले तो आपके रॉन्ग है, ठीक है। तो आपको आंसर में फिर क्या कर दोगे, टिक कर दोगे फर्स्ट नंबर का। ऐसे आप लोग आंसर करोगे सॉल्व तो आपसे सारे के सारे प्रश्न बनते जाएंगे, ठीक है। एक बात और ध्यान रखना, परीक्षा में आपको सबसे पहले एमसीक्यू ही मिलते हैं। तो ये आएंगे परीक्षा में, तो आपको बहुत अच्छे से करना है जिससे आपका नंबर एक भी ना कटे। ठीक है, नंबर कट गया तो फिर पढ़ने का क्या मतलब, Magnet Brains पर पढ़ रहे हो तो फिर नंबर तो नहीं कटना चाहिए। ठीक है, इसीलिए बोल रहा हूं कि जल्दी से जल्दी अपने दोस्तों तक शेयर करो और वीडियो को लाइक करो। ठीक है, जल्दी से आगे बढ़ो और तेरह नंबर के बाद चौदह नंबर के प्रश्न पर हम लोग चलेंगे। इसमें लिखा है, देखो चौदह नंबर के प्रश्न में सीता वर्ण वियोग, सीता शब्द का वर्ण वियोग करना है। ठीक है, तो देखो यहाँ फिर से आपको वही प्रोसेस करना है। सा, सा में से आपको बड़ी ई की मात्रा लगी है तो उसको बाहर निकाल लेना है। फिर इसमें ता लगा हुआ है तो ता को लिख देना है। फिर इसमें बड़ा आ की मात्रा लगी है तो बड़ा आ को आपको ऐसे लिख देना है। ठीक है, ये बड़ा आ लिख दिया है, लिख दिया। अब इसको फिर से जोड़ोगे तो सा में बड़ी ई की मात्रा लगाओगे और ता में बड़ा आ की मात्रा लगाओगे तो ये बन जाएगा सीता, बन जाएगा। देखो तो ऐसा कोई आपको यहाँ वो दिख रहा है ना ऑप्शन, ये वाला है क्या, ये वाला है क्या, ये वाला है क्या, या इनमें से कोई नहीं है, कॉपी ना। जल्दी से बताओ कौन सा है इसमें से, कौन सा है। तो सेकंड नंबर का आपको सही लग रहा होगा, सेकंड नंबर का सही लग रहा है क्या? हाँ बिल्कुल सही है सेकंड नंबर का। ठीक है, सेकंड नंबर का आपका आंसर बिल्कुल और बिल्कुल राइट। ठीक है, फिर इसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे और पंद्रह नंबर के प्रश्न पर चलेंगे। पंद्रह नंबर का जो प्रश्न दिया हुआ है इसमें लिखा है रा और माँ और विसर्ग वर्ण वियोग। तो रा और माँ, अब यहाँ पर आपको बिल्कुल थोड़ा सा वर्णों का संयोग करना है, मिलाना है बस, वर्णों को अलग अलग नहीं करना है। तो मिलाना है दोनों वर्णों को, तो रा को रा लिख दो और माँ को माँ लिख दो और लास्ट में विसर्ग लगा है विसर्ग लगा दो। तो कौन सा पद बनेगा, ये वाला बनेगा कि ये वाला कि ये वाला कि ये वाला। तो आप देखो मैंने क्या बनाया है, रामः। तो तीसरे नंबर का आंसर आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। तीसरे नंबर का कैसा हो जाएगा, बिल्कुल राइट नंबर आपका हो जाएगा। तो आप लोगों ने आंसर दिया कि नहीं, तो आपसे भी ये बन जाएंगे। बहुत सरल क्वेश्चन है, ठीक है ना। ऐसे प्रश्न आपकी परीक्षा में आएंगे तो जल्दी से नंबर भी आ जाएंगे। ठीक है, चलिए इसमें पंद्रह आपके प्रश्न थे, एक चैप्टर से पंद्रह प्रश्नों को बहुत है, बस आपके लिए पंद्रह प्रश्न बहुत हैं। ये पंद्रह पंद्रह अगर प्रत्येक चैप्टर से हम लोग करेंगे तो इतने सारे हमारे पास क्वेश्चन हो जाएंगे और परीक्षा के लिए हम बिल्कुल तैयार हो जाएंगे। यदि आपसे इनमें से कोई भी प्रश्न ना बना हो तो मुझे आप कमेंट में दीजिए कि सर ये वाला नहीं बना, मैं फिर से समझा दूंगा। ठीक है, वीडियो को लाइक करना है और अपने सारे दोस्तों को शेयर कर देना है। जिसने भी अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेगा और एक वहाँ घंटी बनी हुई है उसको भी दबा देना, जिससे कि Magnet Brains के वीडियो आपकी स्क्रीन पर सबसे पहले आ जाए। ठीक है, भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म Magnet Brains है जो आपको हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन देता है, आपसे कोई भी रुपया पैसा और फीस नहीं लेता है।
और आपको देता है दो प्लेटफॉर्म, एक तो Magnet Brains इंग्लिश मीडियम और magnet brains Hindi medium. Hindi medium पर क्लास सिक्स से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक की सारी कक्षाओं का संपूर्ण सिलेबस, पूरा का पूरा सिलेबस आपको दिया जाता है, बिल्कुल और बिल्कुल कंप्लीट क्वालिटी कंटेंट के साथ, बिल्कुल फ्री। और इंग्लिश मीडियम पर केजी से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक की सारी कक्षाओं का cbse बोर्ड के द्वारा जो एनसीईआरटी बुक्स चलती है हमारी, उनका पूरा कंप्लीट सिलेबस आपको वो भी दिया जाता है क्वालिटी कंटेंट के साथ, बिल्कुल फ्री। तो फिर देर किस बात की, चैनल को करो सब्सक्राइब और वीडियो को करो लाइक, ठीक है। और Magnet Brains कक्षा छठवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक के हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के नोट्स भी प्रोवाइड कराता है। वो नोट्स जो आपकी परीक्षा में बेहतर से बेहतर नंबर लाने में, अच्छे से अच्छे नंबर लाने में आपकी हेल्प करेगा। तो जल्दी से जल्दी नोट्स की जानकारी लीजिए। कैसे मिलेगी, आप उसी वीडियो के नीचे जाएंगे जिससे अभी आप देख रहे हैं, तो लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाएंगे तो ऐसे दो आपको आइकन मिलेंगे, ई नोट्स और ई बुक्स। इसकी सारी जानकारी वहां से आपको मिल जाएगी, कैसे आप तक पहुंचेंगे वो भी जानकारी आपको मिल जाएगी। ध्यान रखोगे तो ध्यान रखना, नोट्स की जानकारी जरूर लीजिएगा, ठीक। फिर मिलेंगे अगली क्लास के साथ, तब तक के लिए बने रहिएगा Magnet Brains के साथ। जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।